हेलो फ्रेंड्स, आज हमने Degi Korma बनाया है और ये बहुत टेस्टी बना है, हूबहू वैसा जैसा शादियों वगैरह में हम खाते हैं। अगर आप इसे बनाना चाहते हैं तो चलिए zakia का kitchen में। और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इसे किस तरह से बनाते हैं।
हमने आधा किलो चिकन लिया है, इसे धो लिया है। दो मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक चॉप कर लिया है। कुछ मेवे लिए हैं जिसमें पाँच काजू हैं, वन टीस्पून पॉपी सीड है जिसे खसखस भी कहते हैं, पाँच बादाम है, वन टेबल स्पून नारियल का बुरादा है। इसे हम पीस कर पेस्ट बना लेंगे। कुछ सूखे मसाले हैं, वन एंड हाफ टी स्पून धनिया पाउडर है, वन टीस्पून लाल मिर्च है, वन टीस्पून देगी मिर्च है, वन टीस्पून नमक है। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग रख सकते हैं। सौ ग्राम दही लिया है जिसे हमने अच्छे से बीट कर लिया है। कुछ ताल मखाने लिए हैं जिसे हम आखिर में डालेंगे। खुशबू के मसालों में दो हरी इलायची ली है, एक बड़ी इलायची ली है जिसको हमने छील लिया है, इसका सिर्फ बीज लिया है हमने। दो टुकड़ा दालचीनी का लिया है, दस बारह काली मिर्च ली है, एक चम्मच ज़ीरा लिया है, चार लौंगे लिए हैं, एक छोटा सा टुकड़ा हमने जायफल का लिया है और एक जावित्री का फूल लिया है और दो तेज़पत्ता लिया है।
150 एम एल तेल लिया है। हेल्थ इशू ना हो तो आप इसकी जगह घी भी ले सकते हैं। One teaspoon ginger, one teaspoon garlic का पेस्ट लिया है।
सबसे पहले पैन में तेल डालेंगे, तेल गरम हो जाए। प्याज को फ्राई कर लेंगे हम। इसे हमें गोल्डन फ्राई करना है। फ्लेम को मीडियम टू लो रखेंगे, तभी हमारी प्याज बहुत अच्छे से फ्राई हो पाएगी। प्याज हमारी फ्राई हो रही है, बस थोड़ी देर और लगेगा इसे फ्राई करने में। ये हो गई है, अब हम इसे निकाल लेंगे, क्योंकि प्याज को निकालने के बाद भी इसमें कुकिंग प्रोसेस चलती रहती है। ये अपनी गर्माइश में और गोल्डन हो जाएगी। अगर हम इसे ज़्यादा गोल्डन करके निकालेंगे तो ये बाद में काली हो जाएगी। प्याज हमने निकाल ली है, अब हम इसमें डाल लेंगे तेज़पत्ता और चिकन। चिकन को हम फ्राई करेंगे इसका कलर चेंज होने तक। देखिए चिकन का कलर चेंज हो गया। अब हम यहीं पे जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड करेंगे।
चार पाँच सेकंड इसे सौटे करेंगे। अब यहीं पर हम अपने सूखे मसाले ऐड करेंगे। हम मसालों के साथ चिकन को थोड़ी देर भूनेंगे ताकि मसालों का कच्चापन निकल जाए। ये हमने मसाले भून लिए हैं करीब तीन चार मिनट तक। अब यहीं पर हम ऐड करेंगे दही। दही डालकर थोड़ी देर हम इसे पका लेंगे। चिकन को अलटते पलटते हुए। अब हम इसकी लिड लगाकर इसे थोड़ी देर तक पकने देंगे, करीब पाँच मिनट तक। पाँच मिनट हो गया है, अब हम इसे खोल कर देखते हैं। अब यहीं पर हमने जो गोल्डन प्याज थी उसे डालेंगे। ये देखिए, इसे हमने दरदरा से पीसा है, बारीक पेस्ट नहीं बनाया है। इसे डालकर हम चिकन के साथ भून लेंगे। ये देखिए, हमने प्याज और दही सब चीज़ भून लिया है। सारे मसाले अच्छे से भुन गए हैं। हमें दानेदार सा मसाला करना था, ये देखिए, इसका मसाला एकदम दानेदार हो गया है। ये देखिए, चिकन हमारा बहुत अच्छे से भुन गया है। अब हम यहीं पर ऐड करेंगे काजू, बादाम, खसखस और नारियल का जो पेस्ट बनाया था वो डालेंगे। इसको डालकर हम थोड़ी देर इसे भी भूनेंगे इसके साथ, ताकि सब चीज़ें एकदम मिक्सअप हो जाएं, सारे मसाले आपस में एकदम मिलजुल जाएं। ये देखिए, हमारी ग्रेवी का टेक्सचर कितना अच्छा दिख रहा है।
हमने सारे मसाले और मेवे को अच्छे से भून लिया है। देखिए सब चीज़ें बहुत अच्छे से भुन गई है।
अब यहीं पर ऐड करेंगे खुशबू का मसाला, जिसको हमने पीस कर पाउडर बना लिया था। आप पेस्ट भी बना सकते हैं। इसे भी मिक्स कर लेंगे। सब चीज़ें अच्छे से भुन गई है। अब यहीं पे पानी ऐड करेंगे। यहाँ पर हमने 200 सौ के करीब पानी इसमें डाला है, क्योंकि इसकी ग्रेवी बहुत पतली नहीं रखी जाती, थोड़ा थिक होती है डेगी कोरमे की। अब दाल मखाना ऐड करेंगे। अब इसकी लिड लगाकर हम इसे 10 मिनट के लिए पकाएंगे लो फ्लेम पर। इसे 10 मिनट हो गया है। अब हम इसे खोलकर इसमें केवड़ा वाटर डालेंगे।
इससे इसकी खुशबू और अच्छी हो जाएगी, क्योंकि देगी कोरमे में केवड़ा वाटर डाला जाता है। हम इसमें एक चम्मच घी डालेंगे, क्योंकि कोरमे को घी में बनाया जाता है तो उसका टेस्ट बहुत अच्छा होता है, मगर हमने इसे तेल में बनाया है, इसलिए थोड़ा सा घी डालेंगे ताकि इसका टेस्ट अच्छा हो। अब इसकी लिड लगाकर हम इसे पाँच छः मिनट लो फ्लेम पर पकाएंगे। पाँच छः मिनट हो गया है। खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। इसे गर्मा गर्म नान और ज़ीरा राइस से सर्व करें और घर पर ही दावतों और शादियों का लुत्फ़ उठाएं। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।